नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का। आप देख रहे हैं sohan Sharma kitchen king, मैं हूं sohan Sharma और आज मैं आपके साथ share Karunga आलू मटर की ये रेसिपी। शादी पार्टियों में बनने वाली ये आलू मटर की सब्जी आप देख के ही मुंह में पानी आ जाएगा। होटल, Dhaba, restaurant सब फीके लगेंगे इसके आगे जब ये सब्जी आप घर के अंदर बनाएंगे। इतनी टेस्टी बनती है और बहुत ही आसान तरीका है इस सब्जी को घर में बनाने का। तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर देखिएगा और पहली बार चैनल देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही दबा दीजिए बेल आइकन का बटन ताकि हमारी हर नई रेसिपी आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। ये एक आलू लिया है, करीब 250 ग्राम का आलू है और ये एक कप मटर है, कच्चा आलू है, एक हरी मिर्ची, 10 कली लहसुन, एक प्याज छील के लिए, एक इंच अदरक का टुकड़ा और 2 टमाटर। आलू को आपको छील लेना है, छील कर अच्छी तरीके से आलू को वॉश कर लेना है। आलू को इस तरीके से अच्छे से छिलका हटा लेना है पीलर की मदद से और अदरक हरी मिर्ची को पीसना है। देखिए आलू को छील लिया है, अच्छे से वॉश करके आलू के बड़े-बड़े पीसेस करने। शादी पार्टी में खाई होगी आपने, halvai बड़े-बड़े पीसेस के आलू काट के बनाते हैं। तो चलिए एक मिक्सी का जार लिया, उसके अंदर 10 कली लहसुन डाल दिया मैंने, एक हरी मिर्ची रफली चॉप कटी हुई और आधा एक इंच अदरक का टुकड़ा रफली चॉप काटा हुआ छील के और एक प्याज रफली चॉप करके डाल देना। इसको बारीक पीस लेना मिक्सी के अंदर। टमाटर को अलग से पीसना है आपको बारीक। ये देखिए अदरक हरी मिर्ची लहसुन प्याज का पेस्ट बन गया, रेडी है। टमाटर को भी पीस लेना है बारीक। गैस जला तेज आंच उस पर मैंने कढ़ाई चढ़ाई है और कढ़ाई के अंदर मैं 4 बड़े चम्मच तेल डाल रहा हूं, आप जो भी तेल यूज करते हो। अब जो हमारे पास जो आलू था एक 250 ग्राम का, काफी बड़ा आलू था 250 ग्राम का, छोटे हो तो 2 ले लीजिए। इसको मैं फ्राई कर रहा हूं, देखिए इस तरीके से मीडियम हाई मीडियम हाई आंच पे आपको इस, इसको फ्राई करना है, एकदम पका लेना है। आप अगर फ्राई नहीं करना चाहते तो आपके पास ऑप्शन है, आप उबले हुए आलू भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन ये सब्जी रिच लगती है इस तरीके से फ्राई करके हम बनाते हैं तो मेहमानों वगैरह कोई आए तो बनाए तो अच्छी लगती है। तो आपके पास ऑप्शन है। आलू देखिए इस तरीके से सुनहरे ब्राउन कलर के हो जाए तो आपको आलू को दबाना है, तो आपको पता लग जाएगा कि आलू अंदर तक दब रहा है, तो समझ लीजिए आलू फ्राई हो गया। ये आलू फ्राई हो गए हैं तो इसको निकाल लेना है। इसी तेल के अंदर हम सब्जी का तड़का लगाएंगे। तेल आपको हटाना नहीं है, इसी तेल में तड़का लगाना है। तेल गर्म है, आधा चम्मच जीरा, एक बड़ी इलायची, 2 लौंग, एक तेज पत्ता मैंने तड़के के लिए डाल दिया है। जैसे ही तड़का ब्राउन कलर का हो गया, हमारे पास जो अदरक हरी मिर्ची लहसुन प्याज का पेस्ट था वो हम इसके अंदर डाल देते हैं। अब इस पेस्ट को आपको बहुत ही अच्छी तरीके से कम से कम 4-5 मिनट लगेंगे आपको, और धीमी मीडियम धीमी मीडियम आंच पे इसे सुनहरा ब्राउन कलर का करना है। ध्यान रखिएगा ये जितना अच्छा पकेगा ना उतनी अच्छी ग्रेवी बनेगी उसकी सब्जी की। चलिए एक मिक्सिंग बोल लिया है, इसके अंदर आधा कप मैंने दही डाला है, ताजा फ्रेश दही है, और ये आधा चम्मच नमक डाला, आप स्वाद अनुसार लीजिए। एक चम्मच धनिया पाउडर अच्छे से भर के और 1/4 छोटी चम्मच हल्दी पाउडर और ये एक छोटी चम्मच लाल मिर्ची पाउडर, कश्मीरी लाल मिर्ची पाउडर, एक चम्मच ये कस्तूरी मेथी और ये वन फोर्थ चम्मच गरम मसाला डाला है मैंने और ये आधा चम्मच मैं इसके अंदर छोला मसाला डाल रहा हूँ। आप ये मत समझना छोला मसाला डाल रहे हैं तो छोले वाली फिर खुशबू आएगी, नहीं, बहुत अच्छा फ्लेवर आता है इसके अंदर। अच्छे से मिक्स करना है। कश्मीरी लाल मिर्च जो होती है वो तीखी नहीं होती है, इसका कलर बहुत अच्छा आता है, इसलिए मैंने कश्मीरी लाल मिर्च यूज किया। अच्छे से मिक्स कर लेना है, ये बिल्कुल रेडी है दही मसाला। चलिए ग्रेवी के जो प्याज लहसुन थे वो देखिए सुनहरे ब्राउन कलर के हो गए। इस तरीके के आपको सुनहरा सुनहरा ब्राउन हो जाए, एकदम पक जाए, तब आपको आपको ये दही वाला मिक्स मसाला आपको इसके अंदर डाल देना है। साथ ही आधा कप आपको इसके अंदर पानी डाल देना है, आधा कप पानी डाल देना है। अब इसको कंटिन्यू चलाना है जब तक इसके अंदर उबाल नहीं आ जाता, क्योंकि अगर हम बीच में छोड़ देंगे तो दही फट जाएगा और वो सफेद सफेद अलग से दिखेगा, ध्यान रखिएगा। तो मसाले इसलिए साथ में डाले कि दही फटे ना मसालों के साथ। और इस तरीके से आपको चलाते हुए इसको उबाल ले लेना है, ज्यादा टाइम नहीं लगता, एक डेढ़ मिनट के अंदर उबाल आ जाएगा। देखिए उबाल आ गया है सब्जी के अंदर अच्छी तरीके से। और अब इस सब्जी को अच्छे से मैंने पका लिया दो तीन मिनट, एकदम जालीदार मसाला बन गया, मसाले की अच्छी सी खुशबू आने लगी है। तब मैं इसके अंदर दो टमाटर पीसे हुए डाल रहा हूँ, करीब सौ ग्राम टमाटर थे, और आधा कप पानी और ऐड कर देता हूँ ग्रेवी। इसकी ग्रेवी अच्छे अच्छी बन जाएगी, इसलिए एक कप पानी का यूज हुआ है, आधा कप पहले और आधा कप अभी। आपको लगे ग्रेवी गाढ़ी है तो और भी पानी का यूज कर सकते हैं। अब पांच मिनट इसको मीडियम आंच पे हम पकने के लिए ढक्कन लगा के रख देते हैं। पांच मिनट बाद चेक कर रहा हूं, ग्रेवी अभी पकी नहीं है। अब हम इसके अंदर मटर डालेंगे। जब ग्रेवी आधी पक जाए तब आपको मटर डालने हैं, ताकि मटर एंड तक हरे हरे रहे। ये मटर इसके अंदर पक भी जाएंगे। मैंने एक कप मटर के दाने इसके अंदर डाल दिए। ताजा फ्रेश मटर आ रही है अभी सर्दियों में, नहीं आई तो आप फ्रोजन वाली भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। ढक्कन लगा देते हैं और धीमी मीडियम आंच पे इसे पांच मिनट पकने देते हैं। पांच मिनट के बाद मैं सब्जी की ग्रेवी को चेक कर रहा हूं, तो देखिए सब्जी एकदम जालीदार हो गई है ग्रेवी, और देख के ही मुंह में पानी आ रहा है ग्रेवी को देख के। अब हम हमारे पास जो फ्राई आलू थे वो हम इसके अंदर डाल देते हैं। सारे फ्राई आलू मैंने इसके अंदर डाल दिए। एक हरी मिर्ची रफली चॉप करके डाल दी। जो तीखी खाने के शौकीन होते हैं ना, ये ग्रेवी वाली मिर्ची उन्हें बहुत अच्छी लगती है खाने के साथ। तो देखिए सब्जी अब एक दो मिनट इसे गैस पे पका लेना इस तरीके से। हरा धनिया डाल देना है अच्छी तरीके से, और सब्जी बिल्कुल रेडी है। और होटल, Dhaba, restaurant सब भूल जाएंगे इसके आगे। पूड़ी, पराठा, चपाती, नान, चावल, इन सब चीजों के साथ खाइए, बहुत ही टेस्टी सब्जी बनती है। जरूर बनाइए, मुझे कमेंट करके बताइए कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो शेयर जरूर करना और लाइक जरूर कर देना, बहुत मेहनत करता हूं। सब्जी रेडी है, दो तीन मिनट पकने के, ग्रेवी पकने के बाद। तो चलिए देखिए कितनी शानदार लग रही है। आप अगर लाइक कर देंगे ना तो मुझे पता है, आप जब लाइक करते हो तो मुझे इतना मतलब खुशी होती है कि मैं ढेरों रेसिपियां आपके लिए नई नई लेके आऊं। तो आप जरूर लाइक कीजिए, बनाते रहिए, खाते रहिए, बताते रहिए। मिलता हूं फिर मैं नई रेसिपी।